साथियों नमस्कार, मैं PratikChaudhariAdvocate Chaudhari Legal Associate से आप सबको प्रणाम नमस्कार करता हूं। और आज हमारा टॉपिक हमेशा की तरह आप लोगों का फेवरेट, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आज के समय में हिंदुस्तान में अगर किसी को है, एक साधारण व्यक्ति को, तो वो है पुलिस के द्वारा लगाई जाने वाले झूठे मुकदमों से और झूठी धाराओं से। और उन झूठे मुकदमों में और झूठी धाराओं में जो पुलिस आपके ऊपर किसी वक्त लगा सकती है, उन सब में ऊपर आता है crpc की धारा 151, 107, 116। तो आज इन पे बात करेंगे। और जैसे कि कई दोस्तों की क्वायरीज आई हैं, कई दोस्तों के मैसेजेस आए हैं और लगातार मैं उनकी रिप्लाई भी दे रहा हूँ, उनके जवाब भी दे रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से एक यहाँ पे एक निवेदन कर दूँ कि जो भी मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर लें, और जो लोग मेरे चैनल पर पहले से हैं वो मेरे वीडियोस को शेयर करते रहें, जिससे कि जो हमारा मोटिव है एक आम आदमी तक हमारी बात को पहुंचना, वो पूरा हो सके। और सब्सक्राइब इसलिए कर लें क्योंकि हम नए नए वीडियोस ले लेके आएंगे तमाम टॉपिक्स पर, आपके फेवरेट टॉपिक्स पर, जिनसे आपको रोज़ जूझना पड़ता है ऐसे टॉपिक्स पर। तो मेरे वीडियोस के अपडेट आप लोगों तक पहुंचते रहें, इसके लिए सब्सक्राइब कर लें। ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए सीधे मुद्दे की बात करते हैं। मुद्दा यह है कि 107-16 में, धारा 107, 116, 107, 116 में पुलिस के पास लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की जो पावर है, पुलिस उसका दुरुपयोग बहुत ज़्यादा करती है। आप किसी भी ज़िले में हो, किसी भी प्रदेश में हो, आपके लिए ये मान लीजिए कि पुलिस ने अगर पकड़ लिया है, चाहे आपको झूठा ही पकड़ा है, तो पुलिस हमेशा ये कोशिश करती है कि आपको झूठे मुकदमे में ही जेल भेज दे, क्योंकि आपको कानून नहीं मालूम, आपको अपने अधिकार नहीं मालूम, आपको नहीं मालूम कि सर्टेन लॉ क्या है, लॉ इस विषय पर क्या है। तो आम तौर पे एक आम आदमी जो रोज़मर्रा की ज़रूरतों में इतना उलझा हुआ है, जिसको लॉ नहीं पता, जिसको कानून नहीं पता, वो उलझ जाता है और उलझ के रह जाता है। ऐसे व्यक्ति को पुलिस वाले उसके जनजीवन से खिलवाड़ करते हुए 107-16 में या 151 में जेल भेज देते हैं, जो बहुत ही कष्टदायक होता है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे आपको बता दूं कि <clears throat> इस तरीके से जो पुलिस जो आपका उत्पीड़न कर रही है, आपको बेसिक्स जानने होंगे कि लॉ के बेसिक्स क्या हैं। लॉ जो है ये 107-16, 151 जो है वो किन चीज़ों पर टिका हुआ है। सबसे पहले तो आप लोग एक बात जान लीजिए कि ये एक पावर है जो पुलिस के पास crpc से, भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता से पुलिस को दी गई है, जिसका मोटिव, जिसका इंटेंशन, जिसका लागू होने का कार्यक्रम इसलिए है कि पुलिस लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर सके, पुलिस शांति व्यवस्था बना के रख सके। तो सबसे पहली बात यह है कि धारा 151 जब आप पर लगता है तो पुलिस वो एक पक्ष पर भी लगा सकती है और दो पक्षों पर भी लगा सकती है। अगर पुलिस को कोई दूसरा पक्ष नहीं मिलता तो पुलिस 151 की धारा में खुद वादी बनती है, खुद रिपोर्ट लिखवाती है और आपको 151 में जेल भेज सकती है। 151 जब आप पे इम्पोज होता है, 151 जब आप पर लगता है, तो सबसे बड़ा डिफरेंस जो 107 और 116 में और 151 में है वो ये है कि 151 जो है वो जमानती धारा है।
151 जब आप पर लगता है तो आपको उस, उस स्थिति में ज़मानत करना आवश्यक हो जाता है। हालांकि धारा जमानतीय है और माननीय सुप्रीम कोर्ट का एक सर्टेन लॉ है कि जिन मामलों में 7 साल तक की सज़ा का प्रावधान है, वे मामले जो होंगे उनमें किसी को भी गिरफ्तार करके जेल नहीं भेजा जाएगा। उनमें व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा। यदि व्यक्ति अपनी जमानत संबंधित मजिस्ट्रेट को देता है, आवेदन करता है जमानत के लिए, तो संबंधित मजिस्ट्रेट उसकी जमानत को स्वीकार करेंगे और जमानती दाखिल करने के बाद उनको जमानत पर रिहा कर दिया जाएगा। ये 151 है। यहाँ थोड़ा डिफरेंस है 107/16 में और 151 में। 107/16 जो है वो जमानत के लिए नहीं है। 107/16 जो होती है वो आपको मुचलकों से पाबंद करती है। मुचलके यानी कि हिंदी में कहेंगे आपको, वो आपके व्यक्तिगत बंध पत्र होते हैं। आपको 1 लाख रुपए की उसकी रकम मिनिमम होती है। आपको 1 लाख रुपए की रकम के बंध पत्र मुचलके कोर्ट को देने पड़ते हैं। यहाँ रुपए से मैं आपको बता दूं, बहुत सारे भाइयों ने मुझसे सवाल भी पूछा था कि 1 लाख रुपए का या 5 लाख रुपए का मुचलका भरने का नोटिस आया है तो क्या रुपए जमा करने हैं? ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको रुपए जमा नहीं करने हैं। कोर्ट में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको एक कागज़ मिलेगा जिसका नाम मुचलका होता है, जिसको हम पर्सनल बॉन्ड भी कहते हैं, जिसको मुचलका कहते हैं और हिंदी में उसको बंध पत्र भी कहते हैं। उस बंध पत्र की कीमत जो भी होगी 100, 200, 300, 500 रुपये हो सकती है। वहाँ के न्यायालय के अलग अलग रेट्स होते हैं इसलिए। और वो केवल आपको भर के अपना साइन करके जमा करना होता है, आपको कोई रकम जमा नहीं करनी है। आपको केवल पर्सनल बॉन्ड मुचलका दाखिल करना है न्यायालय में, और आपको 107/16 में मुचलका दाखिल करने के बाद आपको रिहा कर दिया जाएगा ज़मानत पर। और ये सोचा ये समझा जाएगा कि आप भविष्य में कभी इस तरीके से कोई शांति व्यवस्था भंग नहीं करेंगे और आपको रिहा कर दिया जाएगा। तो आमतौर पे आजकल ये देखने में आ रहा है कि पुलिस जो है वो क्या कर रही है कि 107/16 के साथ में 151 भी लगाई दे रही है, क्योंकि पुलिस का सीधा सीधा इंटेंशन है कि आपको उसको जेल भेजना है, आपको पकड़ा है 107/16 में मुचलके भर के आप छूट सकते हैं। कभी कभी किसी भाइयों के साथ दिक्कत होती है कि उन पर जब वो पकड़े गए तो उनको पता ही नहीं था कि उनका अपराध क्या है। ऐसे में जमानतियों का व्यवस्था करना, जमानतियों का इंतजाम करना बड़ा मुश्किल होता है। तो पुलिस 151 ये सोच करके जानबूझ करके बढ़ा देती है कि अगर 151 में जमानत हो भी जाएगी और अगर जमानती पेश नहीं होंगे, जमानती जो हैं आपके जो व्यक्ति जमानत ले रहे हैं अगर वो न्यायालय में नहीं आएंगे तो ऐसे में आपको जेल जाना फिर अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि कोर्ट में जब तक आपकी जमानत दाखिल नहीं होगी, आपके जमानती जो हैं वो व्यक्तिगत रूप से कोर्ट में हाजिर जब तक नहीं हो जाते तब तक के लिए फिर आपको जेल भेज दिया जाएगा। तो पुलिस इसका मिसयूज़ करती है, 151 में आपको बाउंड करके आपको जमानती देने होते हैं। तो मेरा यहाँ आपको बताने का आज ये वीडियो का मकसद केवल इतना है कि 151, 107, 116 crpc जो है भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता का हिस्सा है। इससे आपको डरने, घबराने, विचलित होने की आवश्यकता नहीं है।
मैं PratikChaudhariAdvocate और मेरी पूरी टीम आप लोगों के साथ 24 घंटे सातों दिन काम करने को तैयार है। मैं आपसे वादा कर देना चाहता हूं, किसी भी भाई का, किसी भी बहन का किसी भी कीमत पर उत्पीड़न होने नहीं दूंगा। आप लोग जहां भी रहते हैं, आप हमसे हमारे व्हाट्सएप नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। आप अपनी शिकायतें, अपने सुझाव व्हाट्सएप नंबर पर हमें भेज सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपके पास पहुंचने की, और अगर हम नहीं पहुंच पाते हैं तो हम आपको सही तरीका, सही समाधान आपको हम बताएंगे कि आपको आगे करना क्या है, कैसे आपको इन चीज़ों से बचना है। और इन चीज़ों से आप विचलित ना हों। इन ये चीज़ें ज़िंदगी का हिस्सा है। अगर पुलिस आपको बाउंड कर दे रही है तो विचलित ना हो। बहुत सारे भाइयों ने सवाल पूछा है कि आगे जाके अगर मेरी नौकरी लगेगी तो क्या मेरी नौकरी पर इस मुकदमे का कोई प्रभाव होगा? तो मैं आपको बता दूं, ये केवल लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए पुलिस की पावर है। इससे आपके कैरियर पर, आपकी नौकरी पर कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि आपने कोई अपराध समाज के प्रति नहीं किया। आपने कोई अपराध समाज के प्रति नहीं किया है, इसलिए आपको इंडियन पेनल कोड, भारतीय दंड संहिता के किसी भी धारा में आपको दंडित नहीं किया गया है। ये केवल यहाँ पर आपको कुछ करने से पाबंद करती है, इसलिए आपके कैरियर पर इसका कोई प्रभाव नहीं है। और छः महीने की जो डेट होती है, इसमें जो तारीखें कराई जाती हैं, छः महीने का इसका प्रावधान है। छः महीने बाद ये मुकदमा अपने आप crpc के प्रावधानों के तहत ही खत्म हो जाता है। तो आपको डरने विचलित होने की आवश्यकता नहीं है। इसका कोई भी प्रभाव आपके कैरियर पर, आपकी नौकरी पर पड़ने वाला नहीं है। तो 151 और 107 16 इन चीज़ों को आप जानें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक करें, इनसे डरें नहीं, इनसे घबराएं नहीं, इनका मुकाबला करें। बाकी मैं और मेरे साथी आपके साथ हैं, कोई समस्या हो हमें बताइए, व्हाट्सएप पे भेजिए। खुश रहिए, खुशहाल रहिए। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।